आज हम लोग कप्छा चे की English Reader का Lesson 5 पढ़ाएंगे Lesson 4 में ने Classroom में पढ़ा दिया था आप लोगों को The Dunkey and the Dog इसका Question and Answer और Fill in the Blanks Matching Type और 4 तैट से स्रीज में ने करवा दी थी तो इसमें अगर कोई समस्या होगी तो आप हमें मैसेज करके पूछ लिजेगा तो अभी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Lesson 5 I Wish I Could Class 6 का ये चैप्टर है I Wish I Could इस पोएम का पहले अर्थ समझते हैं इसका जो टाइटल है I Wish I Could I Wish, I Wish पहने मेरी इच्छा है I Could कि मैं वह कर सकूँ यहां पर एक छोटा सा बच्चा है जो बहुत कुछ करने की इच्छा रखता है तो उसी पर ये पोएम है There are a lot of things बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं I Wish I Could Be मैं चाहता हूँ कि मैं उन सब को करूँ यानि बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो वह बच्चा अपने जीवन में करना चाहता है Like a diver down under the sea Like a diver, diver मतलब गोता कोर एक गोता कोर की तरह down under the sea समुद्र की गहराईयों की नीचे जाना चाहता हूँ Or an astronaut rowing way up high या फिर एक astronaut Astronaut मतलब होता है अंत्रिक्ष यात्री एक अंत्रिक्ष यात्री की तरह बहुत उचाईयों पर गोमना चाहता हूँ Rowing, rowing मतलब गोमना Way up high मतलब उचे रास्तों पर याने उचाईय पर गोमना चाहता हूँ एक अंत्रिक्ष यात्री की तरह और पाइलेट या फिर एक पाइलेट की तरह वायू यान चालक को पाइलेट कहते हैं Flying planes in the sky या फिर एक पाइलेट की तरह याने हवाय जहाज चालक की तरह एक हवाय जहाज को आकास की उचाईयों पर उडाना चाहता हूँ और एक क्रिकेटर या फिर एक क्रिकेटर की तरह याने जो क्रिकेट खेलते हैं उनको क्रिकेटर बोलते हैं Hitting every ball for a six हर बॉल पर एक six याने छक्का मार सकों बच्चों देखो ऐसा तो कभी संभव नहीं है लेकिन एक छोटे से बच्चे की जो कलपना है यहां पर बताई जा रही है कि मैं एक ऐसा क्रिकेटर बनना चाहता हूँ जो हर बॉल पर ही sixer मार दें आप मेंसे कौन-कौन क्रिकेट खेलना पसल करते हैं हमें जरूर बताएं कमेंट करके ठीक है और एन इंजीनियर या फिर एक अभियंता बनकर इंजीनियर बच्चो शब्द आपने सुना होगा इंजीनियर जो होते वो ने-ने वस्तुओं का निर्माड करते हैं जैसे बिल्डिंग हो गई ब्रिज हो गए फुल बाद इन सब को बनाने के काम इंजीनियर करता है इंजीनियर को हिंदी में अभियंता बोलते हैं और इन इंजीनियर या फिर एक अभियंता बनना चाहता हूं जो हर चीज को सुधार कर सकता है और चीज को पुनर निर्मित कर सकता है और डॉक्टर या फिर में एक चिकित्सक बनना चाहता हूं taking care of sick जो बीमार लोगों की देख भाल करता है taking care का मतलब होता है देख भाल करना sick मतलब होता है बीमार भी तो मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ या फिर मैं एक डॉक्टर बनना चाहता हूँ जो बीमारों की देख भाल करे a chef after whose dishes your fingers you will lick या तो फिर मैं एक शेफ बनना चाहता हूँ chef मतलब बावर्ची जो खाना बनाता है अलग अलग तरह के स्वादिष्ट वेंजन जो बनाने की कला जानता है उसको शेफ बोलते हैं a chef after whose dishes एक ऐसा बावर्ची जिसकी dishes याने जिसके दबारा बनाये हुए वेंजन खाने के बाद your fingers you will like तुम अपनी उंगली तक चाट जाओगे इस प्रकार का में एक शेफ बनना चाहता हूँ एक बावर्ची बनना चाहता हूँ जिसके बनाये हुए खाने को खाने के बाद आप अमने उंगली जाटते रह जाए but here comes mum लेकिन यहाँ पर mum आ जाती है याने मेरी पाह आ जाती है with samosa for tea ठीक है samosa के साथ चाय लेकर के ठीक है and at times like this और उस समय I am glad I am me और उस समय मैं अपने आप में होना जादा पसंद करता हूँ मैं स्वयम बनना जादा खुशी महसूस करता हूँ याने मैं अपना स्वयम का जो profession है याने मैं जो अपनी मा का बेटा हूँ या फिर मैं एक छोटा सा बालक हूँ जो उनमें से कोई भी चीज भी नहीं कर रहा है उस समय मैं स्वयम अपने आपको ही बनना पसंद करता हूँ क्योंकि वो समोसा और चाय जो है मेरी मा केवल मेरे लिए बना के लाई है तो इन मैं से वो कुछ भी चीज उनको पसंद नहीं होता है बनना उस समय केवल वो मी ही बनना चाता है मी मी मतलब स्वयम ही बनना चाता है एक बालक ही बने रहना चाता है इसके लेखक जो है उसमें एनॉनिमस लिखा हुआ है याने अज्यात याने इसके लेखक का नाम नहीं पता है ये पोएम तो लोगों को पता है लेकिन इसके लेखक कौन है ये अभी तक पता नहीं चला है तो इसको एनॉनिमस लिखा जाता है चलिए इसके question answer discuss कर लेते हैं, इसमें जो word meaning आये हुए है, अगर आपको समस्या होगी तो आप हमसे पूछ लीजेगा, इसका question answer देखते हैं, पहला question है, where does a diver dive, एक गोता कोर कहां गोता लगाता है, कहां डुपकी लगाता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा, एक इंजीनियर क्या करता है, तो इंजीनियर, जो होता है, वो हर चीज को fix कर देता है, तो एक जो इंजीनियर है, वो क्या कर सकता है, इसका उत्तर हम रख देंगे, कि एंजीनियर क्यान फिक्स एवरिथिंग, देखिए, कैन फिक्स एवरिथिंग की स्पेलिंग आपको पोएम में मिल जाएगी, तो एंजीनियर कैन फिक्स एवरिथिंग, ठीक है, ये इसका उत्तर हो जाएगा, Write the names of profession mentioned in the poem, उन वेवसायों के नाम बताएगे, जो पोएम में बताएगे हैं, जो इस कविता में बताएगे हैं, प्रोफेशन के नाम बताएगे, तो the names of the profession mentioned in the poem are, उत्तर हो जाएगा, the names of the profession, यहां राइट नहीं लिखना है, यहां पे द से उत्तर शुरूआ दोगी, The names of the professions mentioned in the poems are, अब आर्क लिखने के बाद आप एक चोटा सा डैश लगाएगे, जैसे घटाने का चिन्न होता है, वैसे डैश लगाएगे, फिर उसमें एक एक प्रोफेशन को कॉमा करकरके लिख देंगे, जैसे पहला लिखेंगे डाइवर, एस्ट्रोनाट, पाइलेट, क् शेफ, ठीक है, और शेफ से पहले एंड लगा देगे, डॉक्टर एंड शेफ, लास्ट में आप डॉक्टर एंड शेफ करके फुल स्टॉप लगा देगे, आपका एंसर पूरा हो जाएगा, विच प्रोफेशन अकॉर्डिंग तु यू इस दा बेस्ट, कौन सा अर बेस्ट इन इच फिल्ड, ठीक है, इच प्रोफेशन इस दा बेस्ट इन इट्स फिल्ड, हर प्रोफेशन अपनी फिल्ड का, अपनी छेत्र का सबसे अच्छा प्रोफेशन होता है, ठीक है, नो बडी, नो प्रोफेशन इस बेटर देन अदर, ठीक है, कोई भी प्रोफ किसी से अच्छा नहीं होता है, सब अपनी अपनी जगा पे अच्छे हैं, फिलाल अगर आपको इन में से अगर किसी चीज का उत्तर पूछा जाएगा कि इन में से आपको कौन सा प्रोफेशन पसंद है, तो आप इन में से कोई भी लिख सकते हैं, जैसे अगर आपको लिखना है पाइलेट का प्रोफेशन बहुत अच्छा है तो according to me pilot is the best profession ठीक है according to me pilot is the best profession यह आप उत्तर लिखते हैं चलिए यह वाला देखते हैं which is your favorite dish cooked by your mother तुमारे मा के दोरा बनाई जाने वाली सबसे पसंदीदा डिश क्या कौन सी है तो आपको जिसे आपकी माग के हाथ का बना हुआ हलुआ पसंद है तो आप क्या लिख सकते हैं हलुआ यह खीर पसंद है तो आप लिख सकते हैं कि my favorite dish cooked by my mother is sweet pudding sweet pudding sweet pudding का मतलब हलुआ यह खीर s-w-e-t sweet pudding p-u-d-d-i-n-g sweet pudding तो क्या हो जाएगा उत्तर the favorite dish cooked by my mother is sweet pudding इस तरह से आपका यह answer हो जाएगा चलिए अगला देखते हैं word power में according to their work choose the correct profession for the following person from the box one is done for you इन पंक्तियों को पढ़ करके सही विवसाय को चुल करके उसके सामने लिख देना है एक आपके लिए करके दिखा दिया जा रहा है अब person who travel in the spacecraft एक व्यक्ती जो इस पेस क्राफट में सफर करता है यहने अंत्रिक्षियान में सफर करता है उसको बोलते है अस्टोनॉट अंत्रिक्षियात्री चलिए B देखते हैं A person who flies plane in the sky, एक व्यक्ति जो आगाश में हवाईजाज उडाता है, तो वो पाइलट होता है, यहाँ पाइलट लिख दीजेगा, यह देखा पाइलट, चले C वाला देखते हैं, A person who is a cook in the hotel, एक व्यक्ति जो होटल में खाना पकाने का कारी करता है, तो उसको शेफ बोलते हैं, C H E F, C वाले में शेफ हो जाएगा, D वाला देखते हैं, A person who keeps an account of money, एक व्यक्ति जो पैसों का लेखा जोखा रखता है, तो उसको हम लोग अकाउंटेंट बोलते हैं, D नंबर में अकाउंटेंट हो जाएगा, यहाँ अकाउंटेंट भल लिजेगा, चलिए, E वाले में दे Design Buildings, एक व्यक्ति जो building बनाता है, तो जो building बनाते हैं, उनको क्या बोलते हैं, उनको architect बोला जाता है, architect ही building का design करते हैं, और उनको बनाते हैं, design कर बनाते हैं, और जो design बनाने का architect का होता है, और building का निर्मार जो होता है, जो eat, cement, balu, kitty, इन सब का प्रयोप करके, जो eat बनाते हैं वो engineers होते हैं ठीक है तो engineer और जो मजदूर होते हैं वो मिल करके यह बनाते हैं तो a person who design building तो architect architect जो होते हैं वो building का design मनाते हैं a person who acts on stage or in films एक व्यक्ति जो stage पर यानि मंच पर या फिर filmों में ना करता है अभी नए करता है तो उसको क्या बोलते हैं उसको actor बोलते हैं यहां पर actor लिख दीजेगा actor actor मतलब नायक अपर person who practice law एक व्यक्ति जो कानून की practice करता है यहने कानून का ग्यान रखता है और उसका संचालन करता है अब person who practices law तो वो हो जाता है lawyer देखिए इसमें भी law आ रहा है lawyer lawyer ल-a-w-y-e-r lawyer मैंने वकील चलिए who are they who are they वो कौन है my mother helps sick people मेरी मा सिक पीपल का ध्यान रखती है ख्याल रखती है she is a doctor तो बीमार लोगों का ख्याल कौन रखता है doctor तो वह क्या है she is a doctor my uncle fights fire मेरे जो uncle है चाचा जो है वो आग बुझाते हैं या फिर जहां पे पीशण आग लगी हो वह वहां पे उसको बुझाने का प्रबंध करते हैं तो वो क्या है he is a firefighter firefighter fire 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 चाजी अगम होटेल में फूड सर्व करते हैं तो यह वेटर का काम होता है फूड बनाते नहीं है वो अगर फूड बनाते तो शेफ हो जाते लेकिन अगर वो फूड सर्व कर रहे हैं तो वो वेटर हो जाएंगे He is a waiter, W-A-I-T-E-R, waiter, टेक है, W-A-I-T-E-R, waiter, my aunt teaches math, मेरी चाची maths पढ़ाती है, she is a teacher, यहाँ पे एक teacher हो जाएगा, कोई भी अगर कोई पढ़ा रहा है किसी वज़ चीज को, तो वो किसी भी विश्य को पढ़ाने वाला हो वेक्ती, वो teacher ही होता है, चलिए activity क्या करने है अपने दोस्तों से, अपने मित्रों से, अपने सहेलियों से, आप लोग को discuss करना है, बतानी है उनको, कि आप क्या बनना चाहते हो, और क्यों बनना चाहते हो, आपके दोस्तों का एक मित्र मंडली होगी, आप लोग जिनके साथ खेलते हैं, कूलते हैं, भैठना उठना पसं चुका है कक्षा 6 के सभी चात्र इस पोवम को याद करेंगे अच्य से बहुत अच्छी पोवम है और ओसके प्रशनोत्तर प्रार कापि में लिखेंगे और जो ZA को भी अपनी कापि कापि में को सब आपको तो इसमें मिलता है तो आप इस वीडियो को बैक करके देख सकते हैं या फिर आप हमको कमेंट में पूछ सकते हैं तो इस तरह से यह आपका पूरा चप्टर कंपलीट हो गया है